हेलो गाइज, आपका हमारे YouTube channel "Technical Sweta" में स्वागत है। Guys आज के इस video में हम paytm Se Bijli Bill jama karna सीखेंगे। Guys agar aap janna chahte hain ki paytm se bijli bill kaise jama kare ya phir paytm se electricity bill kaise pay kare to aaj ka ye video aapke lie kafi helpful hoga. तो Guys paytm se bijli bill jama karne ke liye sabse pehle aapko paytm ka application open kar lena hai. Paytm का एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys इसे आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है रिचार्ज एंड बिल पेमेंट्स। तो Guys recharge and bill payments के नीचे यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई पड़ेंगे। तो Guys यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है इलेक्ट्रिसिटी बिल। तो Guys यहाँ पर आपको इलेक्ट्रिसिटी बिल में क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इलेक्ट्रिसिटी बिल में क्लिक करते हैं आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आता है। तो Guys यहाँ पर आपका सबसे ऊपर में दो ऑप्शन है, पहला है इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड्स और दूसरा है अपार्टमेंट्स। तो Guys agar aap किसी अपार्टमेंट्स में रहते हैं तो यहाँ पर आपको अपार्टमेंट सेलेक्ट कर लेना है, या फिर अगर आप ऐसे किसी गांव में या फिर शहर में रहते हैं तो यहाँ पर आपको इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड सेलेक्ट कर लेना है। इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपका स्टेट सिलेक्ट करने का ऑप्शन है, तो यहाँ पर आपको स्टेट सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको बहुत सारे स्टेट का नाम शो होंगे। तो Guys इस तरह से आप इसे स्क्रॉल करके अपना स्टेट का नाम सिलेक्ट कर सकते हैं। तो स्टेट का नाम सिलेक्ट करने के बाद आपके स्टेट में जितना भी बिजली प्रोवाइडर है उन सभी का नाम यहाँ पर आपको शो होंगे। तो आपका जो भी बिजली प्रोवाइडर है वह यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है, यानी कि आपके गांव को या फिर आपके शहर को जो बोर्ड बिजली प्रोवाइड करते हैं वो वह नाम यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो चूंकि यहाँ पर हम झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड का बिल पे करके आपको दिखाएंगे, इसलिए यहाँ पर हम झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड सिलेक्ट कर लेते हैं। बोर्ड का नाम सिलेक्ट करने के बाद आपके सामने डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। तो Guys यहाँ पर आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर लेना है। इस तरह से आप स्क्रॉल करके डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर सकते हैं। तो Guys बहुत बार क्या होता है यहाँ पर आपको इस लिस्ट में अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम शो नहीं होता है। तो Guys यहाँ पर आपको अपना जो सब डिवीज़न है वह यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो सब डिवीज़न आप इस तरह से इसे स्क्रॉल करके भी सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर यहाँ पर आपका सबसे ऊपर में एक सर्च का ऑप्शन है, तो यहाँ पर आप सब डिवीज़न का नाम टाइप करके भी सर्च कर सकते हैं। सब डिवीज़न सिलेक्ट करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आपका कंज्यूमर नंबर डालने का ऑप्शन आ गया। तो Guys आप जिस भी कंज्यूमर नंबर का बिजली बिल पेमेंट करना चाहते हैं वह कंज्यूमर नंबर यहाँ पर आपको इंटर कर लेना है।
तो गाइज आपको कंज्यूमर नंबर कहाँ मिलेगा ना, आपका जो भी बिल आया है उस बिल में ही आपको अपना कंज्यूमर नंबर मिलेगा। तो आपको अपना कंज्यूमर नंबर देख लेना है और यहाँ पर आपको इंटर कर देना है। कंज्यूमर नंबर इंटर करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है निक नेम। तो गाइज ये जो निक नेम है ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पर निक नेम डाल सकते हैं या अगर आप निक नेम डालना नहीं चाहते हैं तो यहाँ पर आप इससे खाली भी छोड़ सकते हैं। तो सारा डिटेल्स यहाँ पर आपको फिल करने के बाद यहाँ पर आपका एक नीचे ऑप्शन है प्रोसीड का। तो गाइज यहाँ पर आपको प्रोसीड में क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड में क्लिक कीजिएगा ये कुछ देर तक प्रोसेसिंग लेगा और जैसे ही यहाँ पर आपका प्रोसेसिंग कंप्लीट होगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज अभी तक आपका जितना भी बिजली बिल बाकी है वह यहाँ पर आपको शो होंगे। तो गाइज यहाँ पर आपको अपना बिजली बिल देख लेना है और यहाँ पर नीचे आपका एक ऑप्शन है प्रोसीड टू पे। गाइज यहाँ पर आपको पेटीएम की तरफ से कभी-कभार कैशबैक मिलने का ऑफर भी रहता है। जैसे मेरे केस में यहाँ पर है अप्लाई कैशबैक ऑफर। अगर हम यहाँ पर कैशबैक ऑफर को अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर हमें कुछ कैशबैक मिलेगा। तो अगर आपके में भी कैशबैक का ऑफर रहता है तो यहाँ पर आपको कैशबैक का ऑफर का लाभ ले लेना है। तो गाइज यहाँ पर आपको प्रोसीड टू पे में क्लिक कर देना है। गाइज पे में क्लिक करने के बाद आपके सामने सेटअप ऑटोमेटिक पेमेंट का ऑप्शन आता है। तो गाइज यहाँ पर आपका दो ऑप्शन है, पहला है यस पे और दूसरा है नो प्रोसीड टू पे। तो गाइज अगर आप यस पे करते हैं तो यहाँ पर आप अपना जो आपके पेटीएम में यूपीआई है उस यूपीआई के थ्रू यहाँ पर आप पेमेंट कर सकते हैं या फिर आपके पेटीएम वॉलेट के थ्रू यहाँ पर आप पेमेंट कर सकते हैं। और अगर आप यहाँ पर नो प्रोसीड टू पे में क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप यूपीआई, उसके बाद Paytm wallet, postpaid, credit card, debit card या फिर नेट बैंकिंग से भी आप बिजली का बिल पे कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ पर हम यस पे में क्लिक कर लेते हैं और यस पे में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका नीचे एक पे का ऑप्शन है, तो यहाँ पर आपको पे में क्लिक कर देना है। जैसे आप पे में क्लिक करते हैं आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आता है। तो गाइज अगर आप पेटीएम के यूपीआई के थ्रू यहाँ पर आप बिजली का बिल पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको प्रोसीड में क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड में क्लिक करते हैं यहाँ पर आपका सारा डिटेल्स शो होंगे और यहाँ पर आपका सारा डिटेल्स देखने के बाद यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन है पे का, तो यहाँ पर आपको पे में क्लिक कर देना है। जैसे आप पे में क्लिक करते हैं आपके सामने यूपीआई पिन डालने का ऑप्शन आता है। तो गाइज यहाँ पर आपके पेटीएम में जो बैंक अकाउंट ऐड है उस बैंक अकाउंट का यूपीआई पिन यहाँ पर आपको इंटर कर लेना है। और यूपीआई पिन इंटर करने के बाद यहाँ पर आपका नीचे एक चेक मार्क का ऑप्शन है, तो यहाँ पर आपको चेक मार्क के ऑप्शन में क्लिक कर देना है। तो जैसे आप चेक मार्क के ऑप्शन में क्लिक करते हैं यहाँ पर आपका बिजली का बिल सक्सेसफुली पेमेंट हो जाता है। तो गाइज यहाँ पर आपको तीन से चार दिन तक वेट करना है और तीन से चार दिन के बाद आपको बिजली प्रोवाइडर के पास आपका जो बिजली बिल है वह अपडेट हो जाता है। लेकिन यहाँ पर आपका तुरंत ही बिजली का बिल पेमेंट हो जाता है।
तो Guys इस तरह से आप बहुत ही आसानी से paytm Se bijli ka bill payment कर सकते हैं। तो Guys I hope ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो इसी तरह के हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी इस वीडियो का जानकारी मिल सके।